देखिए दोस्तों, Stock Market एक ऐसी जगह है जहां आप रातों रात तो नहीं बोलूँगा, बट कम समय में करोड़पति बन सकते हो। और Stock Market एक ऐसी भी जगह है जहां आप कुछ ही समय में बर्बाद भी हो सकते हो। तो Stock Market को किस वे से आप लेते हो, किस नज़र से आप देखते हो, किस तरीके से आप Stock Market को ट्रीट करते हो, उस पर ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। कई लोग हैं जो Stock Market में करोड़पति बन चुके हैं और कई लोग हैं जो Stock Market में बर्बाद भी हो चुके हैं। तो किस तरीके से आप Stock Market को ट्रीट करते हो, उसी पर यह सारा खेल डिपेंड है। अब कुछ लोग हैं जो Stock Market से अमीर बन के बाहर निकल रहे हैं और कुछ लोग हैं जो यहाँ पे बर्बाद हो रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसी कुछ बातें बताने वाला हूँ जो आपको बर्बादी से बचाकर अमीर बनने के तरफ लेके जाएंगी। दोस्तों, पहली बात, कभी भी Stock Market में लॉस रिकवर करने की कोशिश मत करो। Stock Market में कभी भी लॉस रिकवर नहीं होता है। हमेशा नया पैसा बनाने की कोशिश करो। अगर आप लॉस रिकवर करने की कोशिश करोगे तो आपका और लॉस होता चला जाएगा। तो बिल्कुल आपका यह माइंडसेट नहीं होना चाहिए कि मुझे लॉस रिकवर करना है। आपको हमेशा नया पैसा बनाने की कोशिश करना चाहिए। अब कुछ लोग बोलेंगे कि लॉस रिकवर करो या फिर नया पैसा बनाओ, बात तो एक ही है। तो दोस्तों वैसा नहीं है, यहाँ पे मेंटेलिटी का सवाल है। यहाँ पे दोनों केसों में मेंटेलिटी अलग-अलग होती है। जब हम लॉस रिकवर करने जाते हैं तो हमारी मेंटेलिटी अलग होती है, जब हम नया पैसा बनाने की कोशिश करते हैं तो हमारी मेंटेलिटी अलग होती है। जब हम लॉस रिकवर करने की कोशिश करते हैं तो हम ज़बरदस्ती ट्रेड लेते हैं क्योंकि हमें जल्द से जल्द अपना लॉस रिकवर करना है। बट जब हम नया पैसा बनाने की कोशिश करते हैं तो हम सिर्फ वही वाले ट्रेड लेते हैं जो हमें सही लगते हैं। जब हम लॉस रिकवर करने की कोशिश करते हैं तो हम नंबर ऑफ ट्रेड ज़्यादा लेते हैं ताकि जल्द से जल्द हम अपना लॉस रिकवर कर सके। बट जब हम नया पैसा बनाने की कोशिश करते हैं तो हम क्वालिटी ट्रेड पर हमारा फोकस रहता है, भले ही नंबर ऑफ ट्रेड कम हो, बट हमारे जो ट्रेड होने चाहिए क्वालिटी वाले ट्रेड होने चाहिए। जब हम लॉस रिकवर करने की कोशिश करते हैं तो हम अपनी कैपेसिटी के बाहर जाकर ज़्यादा अमाउंट के ट्रेड लेते हैं, लेवरेज लेते हैं। बट जब हम नया पैसा बनाने की कोशिश करते हैं तो हमारा जो बजट है, हमारी जो लिमिट है, हमारी जो कैपेसिटी है, उसी के अंडर में हम ट्रेड लेते हैं। जब हम लॉस रिकवर करने की कोशिश करते हैं तो हम डिस्टर्बिंग माइंड के साथ में ट्रेडिंग करते हैं, मतलब हम मार्केट में अपनी खोई हुई चीज़ ढूंढने के लिए निकले हैं, तो ऑब्वियसली हमारा माइंड तो डिस्टर्ब रहने ही वाला है। बट जब हम नया पैसा बनाने की कोशिश करते हैं तो हम फ्रेश माइंड के साथ में ट्रेडिंग करते हैं, मतलब हम मार्केट में एक नई चीज़ खरीदने के लिए निकले हैं। अगर हमें कोई चीज़ अच्छी दिखेंगी तो हम खरीदेंगे, अदरवाइज नहीं खरीदेंगे। तो दोस्तों ये फ़र्क होता है लॉस रिकवर करने में और नया पैसा बनाने में। यहाँ पे मेंटेलिटी का सवाल है, मेंटेलिटी दोनों ही केसों में अलग-अलग होती है। तो कभी भी हमें Stock Market से लॉस रिकवर करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, मतलब लॉस रिकवर करने वाली जो मेंटेलिटी है वो हमें नहीं रखनी चाहिए Stock Market में। हमेशा नया पैसा बनाने की ही कोशिश करनी चाहिए, नया पैसा कैसे बने वही मेंटेलिटी के साथ में Stock Market में आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करना है। दोस्तों Stock Market में प्रॉफिट कमाने के बारे में हमें बाद में सोचना चाहिए, पहले हमें यह सोचना चाहिए कि मैं लॉस करने से कैसे बच सकता हूं। अगर आप लॉस करने से बच सकते हो तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि आपके लिए रहेंगी, क्योंकि बहुत सारे लोग इसी से बच नहीं पाते हैं, वो लॉस ही कर देते हैं। अगर आप लॉस करने से बच गए तो फिर प्रॉफिट आपका ही होने वाला है। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस आपको बड़े लॉसेस होने से बचा सकता है, और अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो एक क्वालिटी स्टॉक को लॉन्ग टर्म तक होल्ड करके रखना और अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड रखना, ये आपको इन्वेस्टमेंट में लॉस होने से बचा सकता है। तो दोस्तों हमारा ज़्यादा फोकस ये होना चाहिए कि मैं लॉस से कैसे बच सकता हूँ। लॉस को आपको मिनिमाइज करना है, लॉस को आपको बिल्कुल कम कर देना है। लॉस को अगर आप कम कर दोगे, लॉस करने से अगर आप बचना सीख गए तो आप प्रॉफिट बनाना अपने आप सीख जाओगे। तो दोस्तों हमें लॉस को मिनिमाइज करने की कोशिश करना चाहिए। हमेशा ये सोचना चाहिए कि मैं बड़े लॉसेज या फिर छोटे मोटे लॉसेज भी करने से कैसे बचूं। अगर आप लॉस करने से बचना सीख गए तो प्रॉफिट अपने आप ही बन जाएगा। प्रॉफिट बनाने हमें नहीं पड़ता है, प्रॉफिट अपने आप बनता है। Stock market में बिना रिसर्च एंड स्टडी करे कभी भी हमें पैसा नहीं लगाना चाहिए, चाहे आप ट्रेडिंग कर रहे हो या फिर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। इन्वेस्टमेंट में तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस करना पड़ता है, ट्रेडिंग में आपको टेक्निकल एनालिसिस करना पड़ता है। मतलब खुद की मेहनत, खुद की स्टडी, खुद की पढ़ाई शेयर खरीदने के पहले आपकी होनी ही चाहिए। जितने भी लोगों ने Stock Market से बड़ी वेल्थ कमाई है, उन्होंने खुद का रिसर्च एंड खुद की स्टडी की है, तभी वो उस मुकाम तक पहुंचे हैं। कोई भी बंदा Stock Market में ऐसा नहीं है जिन्होंने दूसरों के भरोसे Stock Market से पैसा कमाया है। हाँ, दूसरों से आप गाइडेंस जरूर ले सकते हो, गाइडेंस आपको सभी तरफ से मिलेगा, नॉलेज आपको सभी तरफ से मिलेगा और वो आपको लेना भी चाहिए, उससे आपकी शार्पनेस बढ़ेगी। बट जो एंड डिसीजन रहेगा वो आपका खुद का होना चाहिए, सिर्फ दूसरों के कहने पर ब्लाइंडली आपको शेयर खरीदने का डिसीजन नहीं लेना चाहिए। देखिए दोस्तों, Stock Market में आप दूसरों के भरोसे कंसिस्टेंट प्रॉफिट नहीं कमा सकते हो। एक बार कमा लोगे, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार कमा लोगे, बट हमेशा कंसिस्टेंट बेसिस पे दूसरों के भरोसे, दूसरों के टिप्स के भरोसे आप Stock Market में प्रॉफिट नहीं कमा सकते। अगर आपको प्रॉफिट कमाना है तो खुद रिसर्च एंड स्टडी करके ही आपको पैसा बनाना पड़ेगा। दूसरों के भरोसे अगर आपको पैसा बनाना ही है तो आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, पीएमएस में इन्वेस्ट कर सकते हो। वहाँ पे वही होता है कि दूसरे, मतलब जो फंड मैनेजर है वो आपके पैसे को मैनेज करते हैं और आपको रिटर्न बनाकर देते हैं। तो ये एक लीगल वे हो सकता है, क्योंकि ये जो है पीएमएस हो गया या फिर म्यूचुअल फंड हो गया, ये सेबी रजिस्टर्ड होते हैं, ये सेबी के गाइडलाइन के हिसाब से आपके पैसे को इन्वेस्ट करते हैं और आपको रिटर्न बना के देते हैं। तो दूसरों के भरोसे अगर आपको पैसा बनाना तो ये, ये तरीका आपके लिए है, PMS, mutual fund. But direct equity investment की अगर मैं बात करूं, डायरेक्ट इक्विटी इन्वेस्टमेंट करना है आपको तो आपको खुद का डिसीजन ही लेना पड़ेगा, खुद का निर्णय ही लेना पड़ेगा, तभी आपका पैसा बनेगा। दूसरों के टिप्स के भरोसे आप पैसा बनाने की कोशिश मत करिए। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट है जिन्हें आप ध्यान में रखोगे तो आप जरूर Stock Market से अच्छी खासी वेल्थ बना पाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। This is Imran Sheikh signing off.